हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल working Thoughts में स्वागत है। आज इस Video में reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। ये नंबर एनालॉजी का प्रॉब्लम है और इसमें क्या ट्रिक काम कर रहा है हम देखते हैं। जैसे वन टू थ्री है, अगर हम वन टू थ्री को ऐड कर दें तो वन प्लस टू प्लस थ्री को ऐड कर दें तो ये कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच और प्लस वन सिक्स, और सिक्स पर अगर हम स्क्वायर कर दें तो ये क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स। ठीक है, तो उसी तरह हमको क्या करना है, इस नंबर को ऐड करना है, three plus four plus two, तो कितना हो जाएगा, थ्री प्लस फोर हो गया सेवन, और सेवन और टू कितना हो गया नाइन, और नाइन पर अगर हम स्क्वायर कर दें तो ये कितना हो जाएगा, एट्टी वन हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो मेरा करेक्ट आंसर होगा। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो उसी टाइप का कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन इसमें दूसरा ट्रिक काम करेगा। जैसे वन टू थ्री, तो वन टू थ्री में नंबर ऑफ कितने नंबर हैं, एक दो तीन, इसमें तीन संख्या है, एक दो तीन में कितने संख्याएं हैं, एक दो तीन, तीन संख्या है। तो अब तीन पर स्क्वायर करेंगे इज इक्वल टू नाइन। उसी तरह यहाँ बारह में कितना संख्या है, दो संख्या है, तो दो पर स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार। तो ऑप्शन नंबर जो बी होगा इसमें करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, जैसे एट है, नाइन है, सिक्सटी फोर, तो क्वेश्चन मार्क के जगह पर क्या होगा, ए निकालते हैं। हम यहाँ देखते हैं कि जैसे एट में एक ऐड कर सकते हैं तो एट प्लस वन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। ठीक है, सिक्सटी फोर प्लस वन जैसे हो गया, इधर एक ऐड हो गया तो इधर भी हम एक ऐड कर देंगे, तो सिक्सटी फोर प्लस वन कितना होना है, सिक्सटी फाइव होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में कहीं भी नहीं दिया हुआ, यानी कि ये ट्रिक यहाँ पर काम नहीं कर रहा है, यानी हमको दूसरा ट्रिक का यूज़ करना होगा। हम देख रहे हैं ये कितना है, एट जो है कितना पर क्यूब है, टू पर क्यूब है। अब टू प्लस वन कर देंगे थ्री, अब थ्री पर अगर स्क्वायर कर देंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन, ये हो सकता है। जैसे यहाँ एट है, एट जो है टू पर क्यूब हो गया, और टू से एक अधिक कितना होगा, थ्री, और थ्री पर स्क्वायर हम कर देंगे तो मेरा नाइन आ जाएगा। उसी तरह सिक्सटी फोर अगर हम, ये कितना है, फोर पर क्यूब हो गया, ठीक है, और फोर प्लस वन अगर हम फाइव कर देंगे और इधर फाइव पर स्क्वायर कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो मेरा करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी नंबर एनालॉजी का है। इसमें देख रहे हैं एट है, ट्वेंटी एट है, फिफ्टीन है, क्वेश्चन मार्क है। तो इसमें क्या ट्रिक काम कर रहा है ये देखते हैं। हम देख रहे हैं कि अगर हम एट को फाइव से मल्टीप्लाई कर दें और इसमें हम बारह घटा दें, ठीक है, यानी ये कितना हो गया, फोर्टी हो गया। फोर्टी माइनस ट्वेल्व कितना हो गया, ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है। इसी तरह हम पंद्रह में पाँच मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कितना होगा, पचहत्तर होगा। और पचहत्तर में अगर हम बारह घटा देते हैं, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी थ्री। तो ऑप्शन नंबर ए मेरा यहाँ भी करेक्ट होगा। इसी प्रॉब्लम को दूसरे ट्रिक से भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे एट को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री पर स्क्वायर माइनस वन। ट्वेंटी एट को क्या लिख सकते हैं हम, थ्री पर प्लस वन, ठीक है। ये सेवन, थ्री पर क्यूब कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन हो गया। इसमें वन ऐड कर दिए तो कितना आ गया, ट्वेंटी एट आ गया। इसी तरह हम क्या करेंगे कि पंद्रह को क्या लाएंगे, जैसे पंद्रह को लाने के लिए हम क्या करेंगे, फोर पर स्क्वायर माइनस वन कर दिए, तो उसी तरह फोर पर क्यूब प्लस वन कर देंगे। जैसे आगे वाले में थ्री पर क्यूब प्लस वन कर दिए ट्वेंटी एट लाने के लिए, उसी तरह यहाँ पर फोर पर क्यूब प्लस वन कर दिए, यानी चौंसठ प्लस एक हो गया पैंसठ, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट। इस ट्रिक से ऑप्शन नंबर बी मेरा सही आंसर होगा। तो हम जो भी लेके चल सकते हैं, लेकिन ऑप्शन नंबर जो सेकंड है ये मोर पावरफुल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी नंबर एनालॉजी का है और इसमें भी हमको लुप्त संख्या ज्ञात करना है। जैसे सेवन है, फिफ्टी है, एलेवन क्वेश्चन मार्क के जगह पे क्या होगा ये हमको निकालना है। तो हम देखते हैं फिफ्टी जो है फोर्टी नाइन के लगभग करीब है, जो कि सेवन पर स्क्वायर के प्लस वन, यानी फोर्टी नाइन प्लस वन फिफ्टी, ठीक है। पचास जो है मेरा फोर्टी नाइन के करीब है, और जो क्या होता है सात स्क्वायर हो गया फोर्टी नाइन, अगर एक ऐड कर दें तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा। उसी तरह से सेम तरह से अगर हम ग्यारह पर स्क्वायर करें और इसमें एक अगर जोड़ दें तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा, प्लस एक अगर जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा, एक सौ बाईस हो जाएगा। तो नंबर डी में एक सौ बाईस दिया हुआ है, यानी ऑप्शन जो डी है वो मेरा करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है, नंबर एनालॉजी का ये भी है। तो इसमें भी हमको लुप्त संख्या ज्ञात करना है और ये हम देख रहे हैं कि एक सौ बिरासी का रिलेशन उसी तरह है, क्वेश्चन मार्क क्या होगा ये हमको निकालना है। तो हम देख रहे हैं कि ये जो है लगभग कितना के करीब है, तीन सौ अस्सी चार सौ के करीब है। तो इसमें हम अगर बीस स्क्वायर कर दें यानी कि चार सौ, और अगर हम बीस घटा दें तो तीन सौ अस्सी में रह जाएगा, ठीक है। उसी तरह इसमें जो है क्या करना है कि पंद्रह का स्क्वायर हो गया दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस में अगर हम पंद्रह घटा दें तो दो सौ दस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ हमको एक पैटर्न मिल रहा है, जैसे बीस स्क्वायर हो गया उसमें हम बीस घटा दिए तीन सौ अस्सी हो गया। दो सौ दस में क्या हो गया कि पंद्रह स्क्वायर कितना दो सौ पच्चीस होता है, पच्चीस में अगर पंद्रह घटा देते हैं तो दो सौ दस हो गया, यहाँ बीस हो गया, पंद्रह हो गया। ये किसके करीब है हम देखते हैं, एक सौ बेरासी को हम क्या लिख सकते हैं, ये किसके नज़दीक है, एक सौ छियानवे के नज़दीक है। एक सौ छियानवे किसका स्क्वायर होता है, चौदह का स्क्वायर होता है, और चौदह का स्क्वायर माइनस चौदह हो गया। दो सौ दस को हम क्या लिखे थे, पंद्रह स्क्वायर दो सौ पच्चीस माइनस पंद्रह इज इक्वल टू दो सौ दस। फिर इसमें पाँच का डिफरेंस किए थे तो ये बीस पर स्क्वायर माइनस बीस पर स्क्वायर माइनस बीस तीन सौ अस्सी, तो यहाँ पाँच का ही डिफरेंस लिए थे। तो उसी तरह यहाँ पाँच का डिफरेंस जैसे यहाँ चौदह पर स्क्वायर माइनस चौदह किए, उसी तरह इसको लाने के लिए पाँच का डिफरेंस अगर हम करेंगे तो कितना करना होगा, उन्नीस करना होगा, ठीक है। यहाँ पाँच हम बढ़ा के यहाँ बीस कर दिए, या इसी तरह पाँच पर बढ़ा के हम उन्नीस कर देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उन्नीस स्क्वायर माइनस उन्नीस, यानी तीन सौ इकसठ माइनस उन्नीस, यानी कितना हो जाएगा, ग्यारह में नौ गया दो, और यहाँ कितना हो जाएगा, पाँच में एक गया चार, तीन सौ बयालीस, यानी ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो मेरा करेक्ट आंसर होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिया गया लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन मार्क के जगह पर क्या होगा, ये तो आसान हो सकता है। जैसे दो और दो चार हो गया, चार प्लस दो हो गया छः, तीन और तीन कितना हो गया, छः हो गया, और छः और दो नौ। ये तो ट्रिक काम नहीं कर रहा है। जैसे यहाँ पर हम सोच सकते हैं कि दो प्लस दो कितना हो गया, चार हो गया, और चार में फिर हम दो ऐड कर दिए तो छः हो गया। तो उसी तरह हमको क्या होना है, तीन प्लस तीन छः होना चाहिए, और छः प्लस दो ऐड कर दें तो मेरा आठ आना चाहिए, तो कि नहीं है। और अगर यही कॉपी हम करके यहाँ हम तीन ऐड कर दें तो नौ, ये भी नहीं है, यानी ये ट्रिक तो नहीं लग रहा है। इसमें क्या ट्रिक लग रहा है कि जैसे दो और दो कितना हो गया, चार।
चार और दो कितना हो गया, छः, ठीक है। ये गुना कर रहे हैं हम, दो गुना दो हो गया चार, उसी तरह तीन गुना तीन कितना हो गया नौ, नौ प्लस दो हो गया ग्यारह। ये ट्रिक काम कर रहा है। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें सोलह और इसमें दो ऐड कर दें तो अठारह, ठीक है। यही पे हमको पैटर्न मिल गया, यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और फिर इसमें दो ऐड कर देना। उसी तरह इसका क्या होगा, इसी तरह हमको क्या करना है कि पाँच गुना पाँच, इन दोनों को गुना करना है यानी पच्चीस, और पच्चीस में हमको क्या करना है, दो ऐड करना है, यानी कितना आंसर आ जाएगा, पच्चीस दो सत्ताईस, यानी ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो मेरा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया कि दिए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करें। तो जैसे हो गया चौंतीस प्लस पाँच हो गया छत्तीस, इन दोनों के ऐड करने से ये आता है। तो क्वेश्चन मार्क के जगह में क्या होता है ये हमको निकालना है। तो क्या पैटर्न काम कर रहा है इसमें हम देखते हैं। जैसे हो गया चार तीन सात, तो इसमें हम क्या करेंगे, चौंतीस प्लस पाँच उनचालीस आना चाहिए, चौंतीस प्लस पाँच उनचालीस आना चाहिए। इन दोनों को ऐड कर दें, यहाँ कितना है चौंतीस प्लस पाँच, अगर हम इन दोनों को ऐड कर दें, इन दोनों को ऐड कर दें तो मेरा thirty four plus five thirty nine आना चाहिए, लेकिन यहाँ कितना है थर्टी सिक्स है, यानी दोनों को ऐड हम नहीं कर सकते हैं। तो मेरा दूसरा कुछ पैटर्न इसमें छुपा हुआ है। तो हम देखते हैं चार और तीन कितना हो गया, सात हो गया, सात प्लस पाँच कितना हो गया, बारह हो गया। बारह को अगर हम तीन से गुना कर दें तो छत्तीस हो जाएगा। उसी तरह हम पाँच और छः को क्या कर दें, ऐड कर दें, छः प्लस पाँच कितना हो गया, ग्यारह हो गया। ग्यारह को हम क्या करते हैं, ग्यारह प्लस यहाँ पर दो हो गया तेरह, ठीक है। और तेरह को फिर हम तीन से मल्टीप्लाई कर दें तो थर्टी नाइन, यानी यही पैटर्न लगभग चल रहा है। तो पैटर्न में क्या है कि इन दोनों को हम जोड़ देते हैं और इसको भी ऐड कर लेते हैं। ये जो नंबर है इसको दोनों के डिजिट को ऐड करके उसमें हम जो डिजिट इस साइड है प्लस वाले उसको भी ऐड कर लेते हैं और तीनों को ऐड करके जो है क्या करते हैं हम तीन से गुना कर देते हैं। जैसे सत्ताईस को दोनों डिजिट को ऐड करें तो टू प्लस सेवन हो जाएगा नाइन और प्लस हो गया six, nine plus six fifteen और फिफ्टीन इंटू थ्री कितना हो गया फोर्टी फाइव। उसी तरह फोर्टी सेवन में सेवन प्लस फोर कितना हो गया अलेवन और फाइव कितना हो गया सिक्सटीन और सिक्सटीन में अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना आ जाएगा फोर्टी एट। तो यही पैटर्न मेरा मिल गया। तो उसी तरह हमको किस फोर्टी फाइव प्लस वन का निकालना है, तो फोर्टी फाइव प्लस वन में क्या करेंगे, फाइव प्लस फोर प्लस वन यानी कितना हो जाएगा टेन हो जाएगा। टेन को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टी आ जाएगा, ठीक है। तो थर्टी मेरा इसका करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो मेरा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।